भारत और नेपाल के बीच सदियों से मिठास भड़ी रिस्ता रही है हमारी परवियस में कहा जाता है कि नेपाल और भारत के बीच में बेटी रोटी का सम्बंद रहा है हम नेपाल दोरे पे अभी आए हुए हैं सरलाही जिला में हैं और यहां के जीला समन्वे समीति के प्रमुक शृ क॓ल सरक किसूर जी से बात करेंगे उससे पहले प्रनाम, नमस्कार, सलाम, अदाब मैं राजीव रँजन सर आपको बहुत बहुत बढ़ाए धळ्यवाद राजीव जी जिल्ला समन्वे समीती के सर आप अध्यक्ष बने हैं क्या सर इसका कार क्या होता है कार का इसका क्या प्यमना है जिल्ला समन्वे समीती का मुक्ता आपको काम है जैसे जिल्ला के अंतरगत जितने भी अस्थानिये निकाय है अस्थानिये यूनिट सब है बीस अस्थानिये यू मेर के स्थाथ करने के लिए विभिने कारेक्रम connects खास अँसल मेर को सर लगवक जो फूंद आता है उसाथ से आप जो निकलते होंगे देखते उंगे तो मेर क की स साम से कारे कर रहा है आप कपी कोई रोल होता है क्या है उसने संगःता संख्यता आई है तुरंद अब पिछले पूरत पुरहर किये नहीं है दुसरे कारेकाल में हम सहीत वो वह हैं तो बहुत सारा exercising हो रहा है कहीं स्था काम में कमी कम जोड़ी है बुजेटिंग के हिसाब से तो अस्थानिय जो सरकार है, अस्थानिय तह जो यहां हम लोग बोलते हैं, वहां बुजट पर्याप्त है, अब उस हिसाब से अभी मैसिनरी सब का विकास नहीं होने के कारण, थोरा सा कमी-कम जोरी दिखाई पर रहा है, उस अब धीरे-धीरे एक करके दाव सzar ke नीचे वाला इकाई जो अस्थानिय तह उसको दिया गया, पुन ठिक ढडंग से अभी Mins Niosa के आधार का वाव है, संग रचना का वहाव है, उस समय काम हो रहा है, हम लोग आभ एक चोम करने कने लोगिे अथिकारं तो कर रहे हैं, अब सब शपी ज्योंट टिक पहले से जागरूख हुए है सागरुक और collective सुषिछ दूरी नहीं है, यहां कोई कमी कम जोरी नहीं है भारत-निपाल का बेटी रोटी का संबंध है, बहुत वीश्व के इतिहास में भारत और नेपाल का जो संबन्ध हो ऐसा संबन्ध किसी भी एक दूसरे कंट्री का कहीं भी नहीं है, उसे पूरे संसार का बाता करेंगे तो ऐसा है, यह ओपेंड बॉर्डर है, और यहां पर समस्या तो कभी-कभी आता रहता है, क्या जैसे राजनिती परिवेश बदलता है, कभी भारत में बदला, कभी नेपाल में बदलता है, और बियो रक्रेसी में चेंजिंग आती है, नेपाल में भी कोई नया सरकार आया, अपने धंग से सट अप होता है, उस समय थोड़े कुछ अबदी के लिए ऐसा होता है, लेकिन सब दिन ऐसा समस्या नहीं रहता है, और ऐसे अभी कहेंगे तो उस पर अब यहां हम लोग अभी काम भी कर रहे हैं उस अंदर में बोर्डर के इसु में सहजता हो यहां सिकुरिटी उधर से एसेश भी है इधर से पीएफ है अब वो सब का बहरार जनता के प्रतित्वरा नरम हो आवाज जागत सुगम हो इसके लिए और भ को जो जनकारी मिला है आपका ससुराल भी भारत में है ऐसा है जो अब देखिए सरकार तुस गौर्वर्मेंट टू गौर्वर्मेंट तो काफी है बात अब गौर्वर्मेंट टू दिल्ली और काठमांडू की बात है तो दिल्ली काठमांडू तो यहां से बहुत दूर है न लेकिन अब बोर्डर जो स्री मांचल इसको हम कहते हैं तो यहां का जो बस्तुष्थिती यह काफी दूर है उतना जल्दी तुरन्त का थुरन्त महीं सिमान्चल में यहां के भावना के अनुसार यहां के लोग शुभिधा के लिए क्या करना पड़ेगा अब उधर कभी-कभी इससभी वाल मुर्याइब इस्टरब कर देते हैं निगुत कभी-पॡ Saturday बोलते हैं ऑ वो District बहवार से काफी समय समय पर आती रहती है तो उसके समधान के लिए government to government अपने जगह पर होता रहता है लेकिन हम लोग people to people आये हैं के अस्थानिय प्रसाशन के माध्यम से भी और अस्थानिय प्रसाशन का तो नियमित मीटिंग होता है ना आपको इस district का सितामरी और सरलाही का स सितामरी और रौटहट गौर जिसको बोलते हैं नियमत होता रहता हम लोग आई जन परतिनीदी उन्नों को बीप कर देते हैं जो फलाने जगा इस टंकी समस्या वहां आने जाने में कठिनाई होई है या कहीं पर कोई क्राइम का अवस्था ने सर सुरू से ही नेपाल का जो मार आसान हो गया इस बजार से लोग मार्केटिंग के लिए जाते हैं लेकिन हाल के दिनों में जो आपका सिक्रूटी फोर्सेज लगा इस पर इतना ना यह किया है कि थोड़ा सा रिष्टे में दरार जैसे दिख रहा है उसमें क्या है जो देखिए अब पहले और अभी नहीं वो तो क्या है जो बोर्डर साइड का बहुत सारा जगा जो है भारतिय बाजार पर डिपेंड ही है आपको चाये वो नून तेल के हिसाब से हो या सिक्षा के हिसाब से हो या चिकित्सा के हिसाब से हो तो अभी भी बहुत सारे लोग यहां से इलाज कराने भी आपको उधर जाते हैं सितामर जाते हैं यह आप बाजार करने भी उधर लोग जाते हैं अब शिक्षा के लिए भी पहले काफी सारा तो सारा पढ़ाई लिखाए वहीं से होता था लेकिन अब धिरे-धिरे नेपाल में विकास होने पर अब उसमें थोड़ा थोड़ी कमी आई है अब यहां स्कुल कॉलेज इंवर्सिटी हुआ है तो उस शिक्षा के हिसाब से लोग इसर कर रहे हैं यह तराई छेतर का मूख पेशा जो है ना किसानी है यहां पर किसानी में काफी दिक्कत आती है यहां के लोग को यूरिया मिलना हम लोग कई बार देखे हैं सर बोडर पे आपके न दिले में जो नहीं किसान को अभी यूरिया और डीएपी के आप उर्ती में काफी कठनायों का सामना करना पर रहा है नहीं मिल पा रहा है और उधर से भी थोरह साब अब गौवर्मेंट टू गौवर्मेंट तो उधर से फर्टिलाइजर तो आपको आता है यहां नेपाल इसाफ वह रहा है कि एक इसानी हम लोग का जो आपसी जो रिष्टा है उसमें यह बहुत बड़ी चीज नहीं है यूरिया लेकर आना फिर भी सार इसको रोका जा रहा है तो इसके लिए सर्कार तुर सरकार जैसे दिल्ली इस बात को पहुंचाया जाने के कोशीच की जाने चा रिप्रिजन्ट करते हैं जिले से न उन्हों को भी कहें जो इस खास यहां मल बोलते हैं जो फर्टिलाजर खाद आप बोल रहे हैं इसके संदर में सिमानचल में बहुत सारा समस्या है बहुत ज्यादा बिभिन धंका है उसको लाने ले जाने में इधर उधर का स्युक्रिटी का तो इसमें एक नीती नेपाल के तरफ से थोस बनना चाहिए अब कहने का मतलब जो उधर से जो बैक्तिकर तबर पर ही कुछ यूरिया अबर किसान लोग लाते हैं तो उसमें जो आपको डिस्टर्ब किया जाता सुरक्षा भाज के द्वारा उधर से भी नहीं हो इधर से जब रोटी बेटी का संबन्द करते हैं तो किसान जो है एक दो पर आयुरिया डीएप उधर से ला करके इधर कर लेगा खेती कर लेगा इधर से ले जाकर उधर कर तो उससे कोई खास आपको नुक्सान होने वाला नहीं है तो इस सब पर मद्धेने जा रखके बात चित्तो अभी फिलाल होना चाहिए इस पर एक सार्थक पहल मिकलना चाहिए दोने सरकार से से दूसरा सवाल सर एक आखरी सवाल आप से लेंगे हम लोग अभी जब यह आपके मधेश छेत्र में घूमे हैं तो यह आपका जो दो नमर परदेश है इसको ले करके लोगों में थुरा सा नराजगी है इसका नाम मधेश-परदेश करके है इसको लोगों बोल रहा है कि इसका नाम मिथलाचल होना चाहिए मिथनापरदेश होना चाहिए देखिए अब इसमें क्या है आप ठीक कहें हमने नाराजगी की बात है दोन्य पर आफ जidas nasakran हो गया अब संगेता जब पुरिया आपको साथ प्रभिंस में इसको बना गया है, साथ खंडित किया गया, साथ प्रदेश हुए, एक दू तीन चार तई नामा करन से पहले एक दू तीन चार पाँच करके पहले संख्या के हिसाब से कोड किया गया था और इस छेतर के उसी विधान सभा को कहिया, प्रदेश का नामा करने का अधिकार दिया गया था, वो कोई अलग से कोई नामा करन वेसे ही नहीं कर दिया, उस सम्वंधित प्रदेश सभा को अधिकार दिया गया, जो आप अपने प्रदेश का नाम क्या रखेंगे, वो प्रदेश तक तक प्रदेश सभा जो है ना अपना किया तो इससे पहले वाला कारят कालवाला जो यहां का प्रदेश सभा था विधान सभा जिसको आप समझते हैं कहते हैं तो उन्पर देश सभा ने ही नमा नमांगन किया इसका मदेश प्रदेश इसमें फिर अब ये जग दो मधेश परदेश का जो अभी मुख्याले बना हुआ है जनकपूर जगत जन्निमा जानकी की भूमी है तो एक तरह से मिठलांचल का परिभास पूरे वर्ल्ड में यह जाएगा नहीं है लेकिन अब तो स्वेट हम लोग तो अधिकार दे दिये परदेश सभा को परदेश 107 सदस उसका दो तेहाई मेजरिटी से मधेश परदेश नामा करन किया तो उसको उसमें तो मिठलांचल करिए प्रिए प्रिंचा एंटेटि भी भी थे भोज्पूरी का भी थे पस्चुम के भी थे पूचछी हमति रहे तो उसको फिलंप मानना ही परेया उसमें पनासम कुछ होने को नहीं है चलिए यह थे हमारे साथ कौसल किशोर सिंग जी सरलाही जिला के समन्वे समिति के अध्यक्ष सर हम लोग को समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद